हेलो दोस्तों कैसे गार आप सब लोग आज सब गाता हूं आपका मेरे इस नए वीडियो में काफी दिनों बाद में एक वीडियो डाल रहा हूं एक चली में बाहर चला गया था उट विश्टेट इस मेरे वीडियो नहीं आप आये थे और अपसे मेरे रेगुलर वीडियो सब्सक्राइब कराओं माच्छी जा रहा हूं एक बहुत ही अच्छी मतलब है छिप हल्स रेलेटेड वह चीज है मैं विडियो एक पंगर प्लस ऑक्सीर में दोस्तों और क्या इसका यूज करना है वो मैं आपके इसमें बताउंगा और क्यों यह जरूरी है वो मैं आभी आ सब्सक्राइब करने के लिए आपको कोरोना में होता क्या है आपकी ऑक्सीजन लेवल जो है बोडी का आपके ब्लड के अंदर ऑक्सीजन है वह डाउन होती चली जाती है अपके बोड ऑक्सीजन है उसको monitor करता है और साथ ही साथ आपकी हार्ट बीट को वी बताता है कि कितने आपकी पल्सेट चल रही है चली 25 के अन्बॉक्सिंग और साथ ही में इसका रिवीव को डोस्तिव का प्लॉक्ष में टहीं हमने और आ जा गया है इसका प्रिकट हमारे पास और घपराने की कोई जरुत नहीं है मैंने कर लिया है इसको अच्छी तरह से सेनेटाइज चलिए दोस्तों इसकी टेप को भी जल्दी से अपन सीजर की मदद से इसको हटाते हैं यह लीजे इसकी सीजर की मदद से हमने इसको हटा दिया है और करते हैं इसको ओपन देखते हैं क्या है इसके अंदर यह देखिए जी आर एट का यह है फिंगर पल्स ओक्सी मीटर जो मोन से में इसके अंदर देखने को मिलने जाता है यह इतर यह फास आ कशीमिल रुडह करし इसमें दिया हुआ है यहां पर देखिए इंस्टक्शन किस तरह से हमें इसे यूज करना है तो यहां पर यह इस पल्स oximeter के बारे में बताया हुआ है और यहां पर दिखाया हुआ है दोस्तों इस चगपर operation instructions तो चलिए हम जल्दी से इन्हें पढ़ लेते हैं install a pair of to play batteries into the battery compartment plug your finger into a rubber hole of the oximeter press button on the front panel to start do not shake your finger and move your body when the oximeter is working press the button if you want to change display direction read the relevant value from the display screen और last में यह बुल रहा ही कि on second में अगर आप इसमें finger नहीं डालते हैं तो on second में यह जो है automatic off हो जाएगा और दोस्तों इसके अलावा और यहां पर कुछ product feature और कुछ parameter से आपर दिये गए हैं चाहें तो आप उन्हें पढ़ सकते हैं फिलाल के के लिए मुझे लगता है एक डोरी दी हुई है चलिए करते हैं इसको भी भार निकालते हैं इससे यह देखिए दोस्तों यहां पर हमें मिल जाती है एक यह hanging strip जिसे हम बोल सकते हैं इसको हम इसके साथ clamp करके कहीं भी हैं कर सकते हैं तो यह भी सही चीज़े दोस्तों आप चाहें तो इसे कहीं भी हैं कर सकते हैं इसमें फोल्ड करके और यह आगे का पार्ट जो है इसमें थ्रेड़ेड है आप चाहें तो इसके साथ भी सकते है चलिए दोस्तों अभी हम इसको भी रखते हैं साइड में और अभी आते हैं हमारे मेन प्रोड़क्ट ऑक्सिमेटर के उपर यह देखिए दोस्तों यह इस तरह का एक छोटा सा ऑक्सिमेटर यहां पर है जिसमे एक सामने बटन दिया हुआ है मिश्टर जी आरेट की ब्रेंडिंग है और इसके कुछ इस पर प्रिंटर है यह सामने वाला एक होल है दोस्तों जिसमें आप पीछे से आप इस तरह से दबाकर अपना अपनी फिंगर को जो है आप इसके अंदर इंसर्ट करेंगे बिना किसी देरी के इसमें लगा लेते हैं बैटरी को कहां से लगेगी यह देखे दोस्तों यहाँ पर पीछे एक एरो का साइन दिया हुआ है आपको दिख रहा होगा तो एरो डायक्षर में हमें इसे कीचना है तो यहाँ पर इसका यह कवर फुल जाएगा इसके बाद मैं करने के करने करें चलिए करके अब हम जो है इसकि दोनों बेटरी को इसमें डाल देते हैं और यह करते हैं तो को हम अगर दबाते हैं तो यह ओन हो जाता है दीकिए दोस्तों अभी मैंने कोई फिंगर नहीं डाली है थे हमें कोई भी पिरमिटर नहीं दिखाएगा ये देखिये तो चलिए अभी दोस्तों मैं इसका टेस्ट कर लेता हूं दोस्तों इसके अंदर यह आपको डिस्प्ले की साइड में आपको अपना लेल डिस्प्ले की साइड उपर की तरफ रखना है अपना नंतको और इसकोपिछे साप फूश कर fan पुछ पर इंसेट करना है और इस बटन को प्रेस करते लां है अभी देखे दोस्तों इसको औरेन्टेशन इल्टा आ रहा है और PR जो मेरी दिखा रहा है Pulse Rate जो मेरी दिखा रहा है 105 दिखा रहा है इस बटन को आप प्रेस करके बार-बार डिस्पले का Orientation चेंज कर सकते हैं ये देखे मैं बार-बार प्रेस के जा रहा हूँ और डिस्पले का जो Orientation है वो हर बार चेंज होता जा रहा है तो आप अपने आपको जो अच्छा लगता है उस ओरिंटेशन में आप इसकी डिस्प्ले को रीड कर सकते हैं इसकी डिस्प्ले में उपर आपकी हार्टरेट के अकोडिंग एक ग्राफ चलता रहता है और यह एक लान भी एकर्थ सब्सक्या वोडि में हमें कितनी औक्सीजन है क्योंकि हम आपके समस्ते तो इसससे आम हमारी डेली ऑक्सीजन मोनीटर कर सकते हैं मुझे तो लगता है कि यह सभी लोगों के पास आज होना चाहिए तो आप सब भी इसको खरीद लें I hope दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और प्रोड़क्ट भी अच्छा लगा होगा जो कि हेल्ट से रिलेटेड है काफी अच्छा प्रोड़क्ट है और इससे हम कभी भी किसी भी वक्त हमारी oxygen चेक कर सकते हैं बोड़ी में कितनी oxygen है और साथ ही हमारा पल्स रेट भी हम चेक कर सकते हैं तो अगर वीडियो पसंद आया हो दोस्तों तो प्लीज जरूर लाइक कीज़ेगा और बहुत ही जल्द देकर आते हैं आपके लिए अगली वीडियो तब तक के लिए बाए